Hello friends, question number next कहना चाह रहा है कि d of x y is equal to mod of x minus के वाई बटे one plus mod of x minus y is a metric space on the set of real number. और क्वेश्चन के अंदर ये भी है कि for all x comma y belongs to real number है। ओके, तो मेरे को दिखाना है कि ये जो डिस्टेंस फंक्शन है ये एक metric space की फॉर्म करता है। आप इस चीज़ को बहुत अच्छे तरीके से जानते हो बेटा। metric space शो करने के लिए आपको चार कंडीशन वैलिड करना होती है। पहले वाली कंडीशन होनी चाहिए कि d of x comma y होना चाहिए ग्रेटर देन और इक्वल टू ज़ीरो। अब आप सोच करके देखो बेटा, जो मैं आपको कह रहा हूँ, पहले वाली कंडीशन तो ये है। इसका मतलब क्या निकलता है, मैंने डी ऑफ एक्स वाई की वैल्यू रखी, ये निकली एक्स माइनस के वाई बटे one plus mod of x minus के वाई, ये होना चाहिए आपके पास ग्रेटर देन और इक्वल टू ज़ीरो। आप सोचो बेटा, आपके पास सेट ऑफ रियल नंबर के अंदर जो एलिमेंट आते हैं आपको भी पता है माइनस इन्फिनिटी से लेकर प्लस इन्फिनिटी तक सारे आते हैं, जो भी आपका दिल चाहता है वो ले लो। अगर यहाँ से आपने कोई भी दो रियल नंबर उठा लिए इसके अंदर से, यानी आर के अंदर जो एलिमेंट आते हैं सोन plus minus one plus minus two plus minus three zero एक बटे दस अंडर रूट चार बटे पाँच, जो भी माइंड में आपके नंबर आ रहा है सारे रियल नंबर्स हैं। यहाँ से आप कोई भी दो नंबर उठाओ, उन दोनों को आपस में घटाओ, उसका मोड निकालो। हमेशा ये ऊपर वाली क्वांटिटी ग्रेटर देन ज़ीरो होगी, नेगेटिव तो हो ही नहीं सकती। ये ऊपर वाली क्वांटिटी क्या है, ग्रेटर देन और इक्वल टू ज़ीरो है। ओके, अगर मैं इतने ऊपर वाले की बात करूँ अंश वाले पार्ट की, तो मेरे पास x minus Y का मोड हमेशा ग्रेटर देन और इक्वल टू ज़ीरो होगा। ओके, अगर आप x की वैल्यू ज़ीरो और y की वैल्यू रियल नंबर के अंदर से ज़ीरो ज़ीरो भी ले लो, अगर आप x बराबर y बराबर ज़ीरो ज़ीरो भी ले लो, तब भी आपके पास निकल करके आएगा मोड ज़ीरो माइनस के ज़ीरो, यानी mod of zero is equal to निकला ज़ीरो, तब भी ग्रेटर देन और इक्वल टू ज़ीरो का केस पास है। ग्रेटर देन, देन तो नहीं है, लेकिन ज़ीरो is equal to zero है, बात तो तब भी वैलिड है। क्लियर है ना। अब ऊपर वाला पार्ट तो ग्रेटर देन ज़ीरो है, नीचे की बात करते हैं। भाई जाहिर सी बात है ये quantity mod of x minus y हमेशा क्या तो ज़ीरो से बड़ी है या पॉजिटिव है। नीचे वाली क्वांटिटी, ये वाली इतनी क्वांटिटी की बात कर रहा हूँ, ये वाली क्वांटिटी क्या तो पॉजिटिव है या पॉजिटिव है या फिर ज़ीरो है मैक्सिमम। ऊपर वाली भी क्वांटिटी पॉजिटिव, नीचे वाली भी क्वांटिटी पॉजिटिव, तो जाहिर सी बात है अगर आपके पास पॉजिटिव क्वांटिटी चाहे कुछ भी हो, नीचे चाहे पॉजिटिव क्वांटिटी चाहे जितनी छोटी हो चाहे जितनी बड़ी हो, लेकिन जब इसको सॉल्व करोगे, सॉल्व करने के बाद जो भी क्वांटिटी निकल करके आएगी वो पॉजिटिव ही तो होगी।
नेगेटिव तो आ ही नहीं सकती। नेगेटिव आने के चांस तब हैं अगर ऊपर वाली नेगेटिव या नीचे वाली पॉजिटिव है, सपोज that ये क्वांटिटी है, तब आपके पास कैलकुलेशन के बाद नेगेटिव रिजल्ट आएगा। या इसका उल्टा हो जाए, मान लिया माइनस का ऊपर ए है, ऊपर प्लस का ए है, नीचे माइनस का बी है, मान लिया कैलकुलेशन के बाद सी निकल करके आया, जाहिर सी बात है सी नेगेटिव निकल करके आएगा। ओके, लेकिन अगर ऊपर वाली क्वांटिटी पॉजिटिव है और नीचे वाली क्वांटिटी भी पॉजिटिव है तो जाहिर सी बात है रिजल्ट पॉजिटिव आएगा, यानी ग्रेटर देन और इक्वल टू ज़ीरो ही होगा। क्लियर। अब सवाल पैदा ये होता है कि सर इसकी आप इसकी कोई भी वैल्यू रख लो सेट ऑफ रियल नंबर के अंदर से, अगर कुछ भी, अगर आपने ज़ीरो को छोड़ करके कुछ भी वैल्यू रखी, एक्स की वैल्यू ज़ीरो और वाई की वैल्यू ज़ीरो को छोड़ करके अगर आपने कुछ भी वैल्यू रखी, हमेशा ग्रेटर देन ज़ीरो रहेगा। देख लो, चाहे आप वन रख लो, टू रख लो, थ्री रख लो, आपकी मर्जी है। एक्स बराबर वन रखो, वाई बराबर माइनस के दो रख करके देखो, देखो वन माइनस माइनस के दो आपके मोड ऑफ थ्री कितना निकल गया, थ्री निकल गया, ग्रेटर देन ज़ीरो है। ग्रेटर देन और ग्रेटर देन और इक्वल टू ज़ीरो का मतलब ये निकलता है मैथमेटिक्स के अंदर कि दोनों में से एक कंडीशन एक टाइम में पास होनी चाहिए। फिर रिपीट कर रहा हूँ, ग्रेटर देन और इक्वल टू का मतलब निकलता है कि दोनों में से कोई एक कंडीशन या तो ग्रेटर वाली या इक्वल टू वाली पास होनी चाहिए, अर्थात ये क्वांटिटी तो ग्रेटर देन ज़ीरो है। आप नीचे से देखो भाई, अब ये देखो आप वन प्लस के मोड ऑफ एक्स माइनस के वाई, ये भी हमेशा ग्रेटर देन और इक्वल टू ज़ीरो है। देख लो आप रियल नंबर के अंदर से कुछ भी वैल्यू डाल करके देख लो। सो that आप क्या कहोगे, सो that सीधा सीधा आपके पास निकला कि mod of x minus y बटे one plus mod of x minus y always greater than और इक्वल टू ज़ीरो है फॉर ऑल एक्स और वाई कोई भी किसी भी रियल नंबर के लिए। पहले वाली कंडीशन तो पास। सेकंड कंडीशन चेक करता हूँ। सेकंड कंडीशन आपके पास होनी चाहिए metric space के लिए d of x comma y zero होना चाहिए if and only if x बराबर वाई हो। इसका मतलब ये निकलता है बेटा, अगर मैं ये चीज़ मानते हुए चलूँगा मेरे को इसका प्रूफ देना है, और अगर ये मानते हुए चलूँगा मेरे को इसका प्रूफ देना है। इफ़ एंड ओनली इफ़ का मतलब ये होता है कि एक चीज़ मानना होती है, दूसरी को प्रूफ करना होता है, या रिवर्स में होता है फिर दूसरी को मानना होता है, पहले का प्रूफ देना होता है। मैंने मान लिया, सपोज that पहली कंडीशन लेकर के चला कि suppose that d of x y जो है वो ज़ीरो है, अगर ये है देन मेरे को प्रूफ क्या करना है, then we want to prove that, we want to prove that x बराबर वाई होना चाहिए। अब पहले तो ये लेकर के चलते हैं। चलो भाई डी ऑफ एक्स वाई की वैल्यू ज़ीरो डालो आप। डी ऑफ एक्स वाई जो आपको दे रखा है बेटा, कितना दे रखा है, वो दे रखा है मोड ऑफ एक्स माइनस के वाई बटे one plus mod of x minus y. मैंने इसको ज़ीरो कर दिया, इसकी मैंने क्रॉस गुना की, इधर से कितना निकला मोड ऑफ एक्स माइनस के वाई बराबर निकला zero into one plus mod of x minus के वाई निकला ना, निकल गया ना। आगे की तरफ चलते हैं, अगर ये निकल गया, अब यहाँ से देखो ये क्वांटिटी तो ज़ीरो हो चुकी, ये तो ज़ीरो हो चुकी, तो यहाँ से निकल करके आया बेटा mod of x minus y is equal to zero होएगा। अगर मैं इसके ऊपर से मोड हटाता हूँ तब भी ये क्या होगा, x minus y is equal to कितना हुआ, ज़ीरो। तो यहाँ से क्या निकल गया, एक्स बराबर वाई निकल गया, निकल गया ना, एक्स बराबर वाई हो चुका, प्रूफ आ चुका। अगेन रिवर्स देखता हूँ, अगेन अगर बाय चांस इफ एक्स बराबर वाई है, देन मेरे को अब की बार प्रूफ करना है, to prove that, to prove that d of x comma y बराबर ज़ीरो होना चाहिए, यही है ना। चलो भाई अगर x बराबर y है, इफ एक्स बराबर y, then d of x y देखता हूँ कितना है भाई। डी ऑफ एक्स वाई मेरे पास कितना है बेटा, डी ऑफ एक्स वाई की वैल्यू दे रखी है मेरे को mod of x minus y बटे one plus mod of x minus के वाई। एक्स बराबर वाई पुट करो, ऊपर कितना निकल गया, एक्स माइनस के एक्स बटे वन प्लस एक्स माइनस के एक्स। आप चाहो तो वाई भी पुट कर सकते हो, कितना निकल गया, ज़ीरो बटे वन इज इक्वल टू कितना हुआ, ज़ीरो आएगा ना। तो जाहिर सी बात है d of x comma y zero आ चुका, कोई आपत्ति नहीं है आपको, आपकी बात समझ आ चुकी होगी। थर्ड कंडीशन चेक करते हैं। थर्ड कंडीशन ये होती है बेटा, तीसरी कंडीशन के d of x comma y बराबर होना चाहिए d of y comma x के। ओके चलो अब की बार मेरे को ये प्रूफ करना है, मैं लेकर के चल रहा हूँ बेटा d of x comma y की वैल्यू कितना है मेरे पास है, mod of x minus y बटे one plus mod of x minus के वाई बराबर, मैंने यहाँ से मोड के अंदर माइनस कॉमन लिया, माइनस कॉमन लेने के बाद कितना बचा बेटा, ये बना वाई माइनस के एक्स बन गया ना, मोड जूँ का तू बटे वन प्लस मोड के अंदर फिर मैंने माइनस कॉमन लिया, ये बना वाई माइनस के एक्स का मोड बराबर, इसको देखो बेटा गुना में है ना, इसको लिख सकता हूँ मोड ऑफ, ये तो हुआ माइनस का one into mod of y minus के एक्स क्लियर है ना। डिवाइडेड बाई इसको लिख सकता हूँ one plus mod of minus के वन इंटू वाई माइनस के एक्स का कंप्लीट मोड। अलग अलग इसके ऊपर जो है ना mod of x into y बराबर होता है बेटा mod of x into mod of y. इसके ऊपर मैंने कंसेप्ट लगाया, पहले वाला तो निकला mod of minus one into mod of y minus x बटे one plus mod of minus one into mod of y minus x. Clear. आगे की तरफ चलते हैं। तो मेरे पास d of x comma y की जो वैल्यू निकल करके आई, अब ध्यान से देखना, मोड ऑफ वन बराबर होता है मोड ऑफ माइनस वन के, ये तो वैल्यू पॉजिटिव होती है। तो यहाँ से कितना निकल गया बेटा, यहाँ से निकल गया y माइनस के एक्स का कंप्लीट मोड बटे ये कितना निकला one plus mod of y minus के एक्स। अब आप देखो, चूँकि जब d of x comma y बराबर था, डी ऑफ एक्स वाई को डिफाइन किया था मोड ऑफ एक्स माइनस के वाई बटे one plus mod of x minus y से, मतलब क्या निकला, जब यहाँ पहला जो रियल नंबर का पहला एलिमेंट था और दूसरा एलिमेंट था, तो कंडीशन ये थी कि पहले एलिमेंट के अंदर से दूसरा एलिमेंट घट रहा था बटे में वन प्लस पहले एलिमेंट के अंदर से दूसरा एलिमेंट घट रहा था, ये था ना। यहाँ क्या निकल करके आया, वाई माइनस एक्स, तो इसका मतलब क्या निकल गया बेटा, सेम यही कंसेप्ट जब आप लगाओगे ये हो जाएगा mod of y comma x, पहले एलिमेंट के अंदर से दूसरा घट रहा है बटे वन प्लस पहले के अंदर से दूसरा घट रहा है, रिजल्ट कितना निकल करके आया बेटा, d of x comma y की वैल्यू निकल गई d of y comma x. Third condition pass. अगले वाली चेक करते हैं। मेरे को जो क्वेश्चन के अंदर दिया हुआ है बेटा, ये मेरे को गिवन है। गिवन मेरे को क्या है बेटा कि d of x comma y की वैल्यू दे रखी है मोड ऑफ एक्स माइनस के वाई बटे one plus mod of x minus के वाई। ओके, तीन कंडीशन तो हो चुकी। अब मेरे को चौथी कंडीशन जो प्रूव करनी है, we want to prove that, क्या प्रूव करना है कि d of x comma z less than और इक्वल टू होना चाहिए d of x comma y plus d of y comma z. ये कंडीशन पास होनी चाहिए लास्ट। अब देखो बेटा आप, सबसे पहले मैं बहुत सिंपल तरीके से क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करूँगा और मैं इसके दो पार्ट बना लिए हैं ताकि आपको क्लियर कट समझ में आए। मैं यहाँ से चला मोड ऑफ एक्स माइनस के जेड से। ओके, क्यों चला? क्योंकि ज़रूरत पड़ने वाली है। Mod of x minus z को मैं लिख सकता हूँ बेटा mod of एक्स माइनस के वाई प्लस के वाई माइनस के जेड, एक यही नंबर जोड़ा, यही मैंने घटा दिया, घटा दिया ना। आपके पास एक इनइक्वलिटी होती है मॉड ऑफ ए प्लस के बी हमेशा होता है लेस देन और equal to mod of A plus के मॉड ऑफ बी, ये होता है ना। मैंने इस फार्मूले का यूज़ करते हुए इसकी वैल्यू निकाली, mod of x minus Z is equal to mod of, इसको मैंने लिखा बेटा एक्स माइनस के वाई, एक्स माइनस के वाई प्लस वाई माइनस के जेड, ऐसे लिख सकता हूँ मोड के अंदर। ये लेस देन और इक्वल टू हुआ मोड ऑफ एक्स माइनस के y plus mod of Y minus के जेड। क्लियर हो चुका? ओके, मैंने दोनों तरफ इसमें वन ऐड किया। मैं कह रहा हूँ कि एडिंग वन बोथ साइड, जैसे ही मैं दोनों तरफ वन ऐड करूँगा इधर निकल करके आएगा one plus mod of x minus के जेड लेस देन और equal to one plus mod of x minus के y plus mod of Y minus के जेड। ये चीज़ क्लियर। अब मैंने क्या किया, मैंने इस इनइक्वल इनइक्वलिटी को उल्टा कर दिया। मैंने इसका लिया reciprocal, reciprocal, reciprocal both side किया मैंने। सवाल पैदा ये होता है कि सर ये रेसिप्रोकल क्या होता है। अगर मैं x के रेसिप्रोकल की बात करूं, x का जो रेसिप्रोकल होता है बेटा वो होता है वन अपॉन एक्स, क्लियर है ना। अगर मैं दो के रेसिप्रोकल की बात करूं जिसको इन्वर्स बोलते हैं, दो का रेसिप्रोकल होता है वन अपॉन टू, मैंने इसको उल्टा कर दिया। ओके, और आपको पता है जैसे ही मैं उल्टा करता हूँ, उल्टा करने पर यह इनइक्वलिटी चेंज होती है हमेशा। मैंने इसका रेसिप्रोकल लिया, रेसिप्रोकल लेते ही मेरे पास इधर जो निकल करके आया रेसिप्रोकल के बाद का केस ये है। पहले एक बार इसको लिख दूँ, one plus mod of x minus के जेड लेस देन और इक्वल टू वन प्लस के मॉड ऑफ एक्स माइनस के वाई प्लस के वाई माइनस के जेड का मॉड, ये है ना। ओके, मैंने इसको रेसिप्रोकल किया, लिख दिया मैंने कि रेसिप्रोकल लेने पर, रेसिप्रोकल लेने से क्या होता है, इनइक्वलिटी हमेशा चेंज होती है। चलो भाई रेसिप्रोकल किया मैंने, one upon one plus x minus के जेड, इनइक्वलिटी बदल दी गई, उल्टा होने पर इनइक्वलिटी हमेशा चेंज होती है। ओके, ये कितना हुआ बेटा, one plus mod of x minus के y plus mod of Y minus के जेड। ओके, मैंने दोनों तरफ मल्टीप्लाई किया माइनस वन से, माइनस से क्या कर रहा हूँ मैं, multiply both side Multiply both side by minus, यानी मैंने माइनस से गुणा कर दी दोनों तरफ। तो जैसे ही मैं माइनस से गुणा करूँगा फिर इनइक्वलिटी चेंज हो जाएगी। ओके, माइनस से गुणा करते ही इनइक्वलिटी फिर चेंज होती है। माइनस से मैंने गुणा किया, इनइक्वलिटी चेंज, वन प्लस के मोड ऑफ एक्स माइनस के जेड लेस देन और equal to minus one upon one plus mod of x minus के y plus mod of y minus के जेड। क्लियर? अब मैं कह रहा हूँ कि फिर मैंने दोनों तरफ ऐड किया वन, एडिंग, मैं आपको, आपको पता लग जाएगा ये क्यों कर रहा हूँ मैं, लास्ट में जा कर के आपको पता लगेगा। एडिंग वन बोथ साइड, तो ये निकल करके आया बेटा वन, अगले वाला स्टेप तो माइनस है बेटे, वन प्लस एक्स माइनस के जेड लेस देन और equal to one minus one upon one plus x minus के वाई प्लस वाई माइनस के जेड। क्लियर है ना? एलसीएम लेकर के मैंने इसको हल किया, वन प्लस एक्स माइनस के जेड तो ये निकला, गुणा करूँगा मैं, निकलेगा one plus mod of x minus के जेड माइनस के वन लेस देन और इक्वल टू यहाँ निकलेगा one plus x minus y का mod plus y minus z का मोड माइनस वन बटे one plus x minus y का मोड प्लस, बेटा बात नहीं, बात नहीं, वाई माइनस जेड का मोड। आपको पता है ये कैंसिल आउट हो जाएगा। अरे बगैर बातचीत किए नहीं जा सकते क्या? ये इससे कैंसिल आउट, ये इससे कैंसिल आउट। आगे चलें, अगले वाले स्टेप की तरफ चलते हैं बेटा। मेरे ख्याल से यहाँ तक तो आपको कोई डाउट नहीं होगा। आगे चलते हैं। तो यहाँ से अगले वाला स्टेप जो निकल करके आया बेटा, पहले लेफ्ट हैंड साइड वाला लिखूंगा। यहाँ से निकला बेटा मोड ऑफ एक्स माइनस के जेड बटे one plus mod of x minus के जेड लेस देन और equal to mod of x minus के y plus mod of y minus के जेड बटे one plus mod of x minus के वाई प्लस वाई माइनस के जेड। क्लियर है ना? इसको मैंने इधर अलग अलग के बटे में लिखा। ये तो आ चुका मेरे पास एक्स माइनस के जेड का मोड बटे one plus mod of x minus के जेड लेस देन और इक्वल टू, इसको देखो मैंने क्या किया, mod of x minus y बटे one plus mod of x minus y plus y minus के जेड, अगले वाला plus mod of y minus के जेड बटे One plus mod of x minus के वाई प्लस वाई माइनस के जेड। अब थोड़ा सा दिमाग यहाँ लगाना, मेरा क्वेश्चन लगभग सेट हो चुका। अब यहाँ से देखो बेटा, अगेन इसको देखो आप, अगर मेरे पास ऊपर एक नंबर है सपोज दैट पाँच है, नीचे मैं इसको डिवाइड कर रहा हूँ दो प्लस दस से, ओके। ये नंबर जो है ना हमेशा जो है ना, इससे अगर मैं दूसरे इसी नंबर को ऐसे कर दूँ लेस देन और इक्वल टू का निशान पाँच डिवाइडेड बाई दो, तो जाहिर सी बात है, एक देखना मैंने क्या किया है, ये जो ऊपर वाला नंबर था इस नंबर को मैं डिवाइड कर रहा था दो नंबर के जोड़ से, ओके। फिर मैंने इस नंबर को डिवाइड किया ऊपर वाले को सिर्फ एक नंबर से, ओके। आप इसको ऐसे भी कर सकते हो कि सर पाँच डिवाइडेड बाई दो प्लस के दस, ये हमेशा छोटा होगा, लेस देन और इक्वल टू होगा पाँच बटे दस से, ये क्वांटिटी हमेशा बड़ी हो जाएगी। देखो मैथमेटिकली ऐसा हो रहा है कि नहीं। अब यहाँ देखो बेटा, अगर आपकी ये चीज़ समझ आ चुकी, देखो आप ऊपर को ऊपर एक नंबर है, कुछ भी है, रियल नंबर कुछ भी हो सकता है, नीचे जो है वो दो नंबर का जोड़ है, है ना जोड़, ओके। और मैं देख रहा हूँ कि अगर इसमें से ऊपर वाले नंबर को पर्टिकुलर एक नंबर से डिवाइड कर दिया जाए तो वो जो लास्ट का रिजल्ट आता है वो हमेशा बड़ा होता है, दोनों केस में बड़ा हो रहा है। पूरे रियल नंबर सिस्टम के लिए, पूरे मैथमेटिक्स के लिए ये बात वैलिड है। अब देखो ऊपर वाले को क्या लिख सकता हूँ, तो एक बात बताओ बेटा, मोड ऑफ एक्स माइनस के वाई बटे वन प्लस के mod of x minus y plus y minus के जेड, ये क्या ऐसे नहीं, ये बड़ा नहीं होगा क्या इससे, एक्स माइनस वाई बटे one plus mod of x minus y. देखो आप, मैं एक तीन संख्याओं से डिवाइड कर रहा हूँ, एक तरफ तो मैं एक, एक नंबर को तीन नंबरों से डिवाइड कर रहा हूँ, एक तरफ एक नंबरों को उन्हीं दो नंबरों से डिवाइड कर रहा हूँ, तो जाहिर सी बात है जिन दो नंबरों से मैं डिवाइड कर रहा हूँ उधर का रिजल्ट बड़ा होगा। कैसे, एक नंबर को डिवाइड कर रहा हूँ मैं तीन नंबरों से, एक प्लस पाँच प्लस सात से, और दूसरी इसी, इसी नंबर को मैं डिवाइड कर रहा हूँ कोई दो नंबर से, चाहे कोई भी दो नंबर ले लो, आप गारंटेड कह दो कि सर ये वाला रिजल्ट बड़ा होगा, जाहिर सी बात है इससे बड़ा होगा भाई, क्लियर। ठीक इसी तरीके से अगर मैं दूसरे की बात करूं बेटा, अगर मैं y माइनस जेड की बात करूं, y माइनस जेड का मोड बटे मोड ऑफ वन प्लस के y माइनस के z plus x minus y का मोड, क्या ये, ये वाला डिवाइडेशन बड़ा नहीं हो जाएगा क्या, y माइनस जेड का मोड बटे वन प्लस के y माइनस जेड का मोड, ये बड़ा नहीं होगा क्या? अर्थात इस metric space के अंदर इसकी जगह मैं ये भी रख सकता हूँ, ओके, इसकी जगह मैं ये रिप्लेस कर रहा हूँ इस इक्वेशन के अंदर, okay. Putting these value in equation, suppose that ये ए है, putting these value, putting these values in equation A. Okay, चलते हैं भाई इक्वेशन ए के अंदर वैल्यू डालते हैं और रिजल्ट देखते हैं क्या आ रहा है। जैसे मैं इक्वेशन ए के अंदर वैल्यू डालूंगा, इधर निकल कर के आएगा एक्स माइनस जेड का मोड बटे वन प्लस के एक्स माइनस जेड का मोड लेस देन और इक्वल टू, इसकी जगह क्या डाल दिया, एक्स माइनस वाई का मोड बटे one plus x minus Y का mode plus Y minus Z का मोड बटे वन प्लस वाई माइनस के जेड। आपके पास कंसेप्ट क्या था, डी ऑफ एक्स वाई जो था वो था मोड ऑफ एक्स माइनस के वाई बटे वन प्लस के मोड ऑफ एक्स माइनस के वाई, यानी जो यहाँ था उसी के अंदर से घट रहा था, जो पहले वाला है ना उसी के अंदर से घट रहा है, और फिर वन प्लस पहले वाला माइनस दूसरे वाला। यहाँ क्या बना भाई, उसी के अकॉर्डिंग ये क्या बना, डी ऑफ एक्स जेड नहीं बना क्या, लेस देन और इक्वल टू ये क्या बना, डी ऑफ एक्स वाई नहीं बना क्या, plus D of Y Z नहीं बना क्या। आपको यही तो प्रूफ करना था। देखो ना आप लास्ट कंडीशन भाई, जो लास्ट कंडीशन मेरे को प्रूफ करनी थी, ये देखो आप लास्ट कंडीशन आपको दिखानी थी, यहाँ नीचे देख रहा हूँ मैं, आपको दिखाना था D of X Z less than D of X Y plus Y Z, X Y plus के Y Z. Okay, so that आप क्या कहोगे, सो दैट, बस यही लिख रहा हूँ, so that this is a metric space, guaranteed metric space है, कोई प्रॉब्लम नहीं है भाई, metric space, and this is your answer. फिर भी आपका कोई डाउट हो, कोई प्रॉब्लम हो, भाई मैं तो हेल्प के लिए बैठा हुआ ही हूँ, लेकिन मैं फ्री हेल्प नहीं करता हूँ, सीधी सी बात है, आपको पेमेंट करना ही होगा। मेरे चैनल के ऊपर फ्री ऑफ कॉस्ट कुछ भी नहीं है भाई, मत आना मेरे चैनल के ऊपर, सब्सक्राइब मत करना, लाइक मत करना, कोई फ़र्क नहीं पड़ता मेरे को। पूरा हिंदुस्तान क्या पूरी दुनिया मेरी मार्केट है। हिंदुस्तान की पॉपुलेशन 135 करोड़ है, अगर 10 उसमें से 5 करोड़ लोग भी बीएससी कर रहे हैं और पर डे मेरे को एक कस्टमर मिलता है ना 1000 रुपये वाला, मेरा मामला सेट। तो क्लियर कट बात है भाई, मैं फ्री ऑफ कॉस्ट नहीं दूंगा तो नहीं दूंगा। बाय।